The Birds Family.
दोस्तों, ये कहानी एक पक्षीपुर नामक जंगल की है, जहाँ एक प्रिया कौवी रहती थी। प्रिया कौवी दिखने में कुछ ज़्यादा ख़ास नहीं थी, इसी कारण उसे ये लगता था कि वे बहुत ज़्यादा बदसूरत है और वे बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं है। इसी वजह से वे हमेशा दबाव में रहती। प्रिया कौवी की हमेशा से यही ख्वाहिश थी कि वे भी दूसरे पक्षियों की तरह खूबसूरत दिखे, उसका भी रंग रूप निखर कर आ जाए। इसीलिए वे हमेशा कोई ना कोई तरीका इस्तेमाल करती रहती जिससे वे खूबसूरत हो सके। प्रिया कौवी का पति टुनमुन उसे हमेशा एक बात समझाता रहता था, परंतु उसे तो ये बात समझ में आती ही नहीं थी।
अरे प्रिया, ये तुम हमेशा क्या करती रहती हो? हमेशा अपने मुंह पर कुछ ना कुछ लिपा पोती करती ही रहती हो। तुम्हें क्यों इतना ज्यादा खूबसूरत और हसीन बनना है? मैंने तो कभी भी तुम्हें बदसूरत नहीं कहा और मैं तो तुम्हें खूबसूरत ही समझता हूँ। और टुनमुन जी, आप नहीं समझेंगे, मुझे भी दूसरे पक्षियों की तरह बहुत ज्यादा खूबसूरत बनना है। बस मैं कुछ नहीं जानती हूँ। प्रिया, तुम क्या समझती हो? तुम इस तरह अपने मुंह पर लिपा पोती कर कर बहुत ज्यादा गोरी हो जाओगी तो क्या तुम खूबसूरत लगोगी? मैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं मानता। तुम जिस दिन अपने आप को गौर से देखोगी उस दिन तुम समझ जाओगी कि तुम बहुत ज्यादा खूबसूरत हो। अरे आप मुझे चढ़ाइए नहीं, मैं जानती हूँ मैं कितनी खूबसूरत हूँ। हमारी बिरादरी में तो सारे ऐसे ही हैं, काले काले। अरे हाँ, मैं तुम्हें कब से यही तो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ प्रिया, क्या हमारी बिरादरी में सब ऐसे ही होते हैं, काले काले? तो फिर तुम्हें ऐसा गोरा होने की क्या पड़ी है? अरे टुनमुन जी, आप नहीं समझेंगे, जो पक्षी चेहरे से खूबसूरत होता है ना, लोग उसे ही बहुत ज्यादा हसीन पक्षी कहते हैं। इसीलिए मैं भी खूबसूरत होना चाहती हूँ ताकि लोग मुझे भी अच्छा समझें। अरे अच्छा, तो ये बात है। तुम्हें लगता है कि जो पक्षी शक्ल से बहुत ज्यादा खूबसूरत होगा वे दिल का भी अच्छा होगा। तो फिर जाओ, किसी दिन जाकर जंगल में देख लो, तुम्हें असली खूबसूरती का पता लग जाएगा।
प्रिया कौवी शक्ल और सूरत से भले ही दूसरों से कम थी, परंतु उसका दिल दूसरों से काफ़ी ज़्यादा अच्छा और बड़ा था। इसीलिए वे दूसरे पक्षियों का काफ़ी ज़्यादा ख्याल भी करती, जैसे कि वे दूसरे पक्षियों के बच्चों को अपना लाया हुआ काफ़ी सारा दाना ऐसे ही दे दिया करती थी, जिससे दूसरे पक्षियों के बच्चे भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते थे। बस यही वजह थी कि प्रिया कौवी मन की बहुत ज़्यादा सच्ची और दिल की बहुत ज़्यादा साफ थी। परंतु प्रिया कौवी की सिर्फ यही समस्या थी कि उसे मन से नहीं बल्कि अपने चेहरे से प्यार था और वे अपने चेहरे से भी खूबसूरत दिखना चाहती थी। फिर एक दिन प्रिया कौवी एक सफ़ेद चिड़िया के घर पर जाती है और वे दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं।
अरे बहन, तुम भूल गई क्या?
हमें तुम्हारी बिरादरी के कल्लू राम की शादी में जाना है। क्या तुम्हारे दिमाग में नहीं है? अरे चिड़िया, तुम ऐसा क्यों कह रही हो? मुझे तो सब कुछ याद है कि मुझे कल्लू राम की शादी में जाना है। अच्छा तुम्हें याद है? तो फिर तुम तैयार होकर और मुँह धोकर क्यों नहीं आई? ऐसा लग रहा है तुमने सुबह से नहाया ही नहीं है। अरे ये क्या कह रही हो बहन? मैं दिन से पाँच बार मुँह धो चुकी हूँ और चार बार नहा चुकी हूँ और अब भी तुम्हें ऐसा लग रहा है कि मैंने नहाया भी नहीं और मुँह भी नहीं धोया। ये तुम कैसी बात कर रही हो? मैं तो बिल्कुल तैयार बैठी हूँ। अच्छा बहन, तुम तैयार हो, परंतु माफ़ करना, मुझे पता नहीं चला, क्योंकि शायद तुम्हारी काली रंगत की वजह से ये लगा ही नहीं कि तुम मुँह धोकर आई हो और तैयार हो। खैर छोड़ो, कोई बात नहीं।
ये बात सुनकर प्रिया कौवी का दिल बहुत ज़्यादा दुखता है, परंतु वे उस समय कुछ भी नहीं कहती। बस इसी वजह से उस दिन प्रिया कौवी कल्लू राम की शादी में भी नहीं गई और एक जगह बैठकर रोने लगी। वे फूट फूट कर रोए जा रही थी और अपने आप को बहुत ज़्यादा बदसूरत समझ रही थी।
अरे, मैं बिल्कुल खूबसूरत नहीं हूँ, बल्कि मैं तो बहुत ज़्यादा बदसूरत हूँ और अब तो लोगों ने मुझे ताने मारना भी शुरू कर दिए हैं। लोग मेरी बदसूरती का मज़ाक उड़ाते हैं। <laughs> ये मेरे साथ क्या हो रहा है? मैं क्यों दूसरे पक्षियों की तरह खूबसूरत नहीं हूँ? <laughs>
अभी प्रिया कौवी फूट फूट कर रो ही रही होती है कि तभी उसकी नज़र सामने लगे हुए एक पोस्टर पर पड़ती है। वे पोस्टर गोरा करने वाली एक क्रीम का था, जिसे देखकर प्रिया कौवी मन ही मन बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और उस क्रीम को लेने के लिए वो तावली हो रही होती है।
अरे वाह, अब रोना धोना छोड़ प्रिया, मिल गया तुझे तेरी बदसूरती को खत्म करने वाली दवा। अब देखो, इसे लगाकर दो दिन में हो जाऊँगी मैं गोरी गोरी।
ऐसा सोचकर वे प्रिया कौवी उस तोते के घर पर जाती है, जो कि ये क्रीम बनाता था और पूरे जंगल में बेचता था। प्रिया कौवी उसके घर पर आकर तोते से वे क्रीम मांगती है।
अरे तोते भैया तोते भैया, मुझे भी वे रंग गोरा करने वाली क्रीम दो ना, मुझे अपना रंग एकदम परम सुंदरी जैसा गोरा गोरा करना है।
अरे हाँ प्रिया बहन, लेके जाओ ये क्रीम। मैं गारंटी देता हूँ, दो दिन में ये तुम्हारा रंग सफ़ेद चिड़िया से भी ज़्यादा गोरी कर देगी और तुम इस पूरे जंगल की रानी लगोगी, रानी। बस तुम ये क्रीम ले जाओ, परंतु एक बात जरा ध्यान में रखना, अगर तुम्हें ये क्रीम चाहिए तो मुझे दस गंदम के दाने देने होंगे, तभी मैं ये क्रीम तुम्हें दे पाऊँगा।
ये बात सुनकर प्रिया कौवी झट से उस तोते को दस गंदम के दाने दे देती है और उससे क्रीम मांगने लगती है।
अरे ये लो तोते भैया, दस गंदम के दाने, अब मुझे फटाफट से ये क्रीम दे दो, मैं रात को इसे लगाकर सोऊँगी और सुबह उठ के गोरी गोरी।
फिर प्रिया कौवी उस तोते से वे क्रीम ले लेती है और अपने घर पर आ जाती है। कुछ ही समय में रात भी हो जाती है। प्रिया कौवी अपने पूरे चेहरे पर वह क्रीम लगा लेती है और वह मनी मन खुश हो रही होती है कि कल सुबह वे उठेगी तो वे परम सुंदरी जैसी गोरी गोरी हो जाएगी। परंतु फिर जब सुबह होती है और प्रिया कौवी खुद को शीशे में देखती है तो उसमें कोई भी सुधार नहीं आया होता, बल्कि वह बिल्कुल वैसी की वैसी ही होती है। प्रिया कौवी को देखकर अफसोस तो होता है, परंतु वे हिम्मत नहीं हारती। अगली रात प्रिया कौवी फिर से वही क्रीम लगाती है और मन ही मन खुश होकर सो जाती है। परंतु होना क्या था, हर बार की तरह इस बार भी प्रिया कौवी हार ही जाती है। उसके चेहरे में हल्का सा भी बदलाव नहीं आया था और वह बिल्कुल वैसी की वैसी ही थी।
अरे ये क्या हो गया? ये क्रीम भी मेरे चेहरे पर असर नहीं कर रही। लगता है मेरा रंग बहुत ज़्यादा पक्का है। मैं बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं हो सकती। शायद ये मेरी बदनसीबी है। मैंने सब कुछ करके देख लिया, परंतु मेरा चेहरा बिल्कुल भी नहीं बदला।
प्रिया कौवी सब कुछ करके देख चुकी थी, परंतु वह खुद को जरा सा भी बदल नहीं पा रही थी। तभी अचानक प्रिया कौवी को अपने पति की एक बात याद आती है।
अरे अच्छा तो ये बात है। तुम्हें लगता है कि जो पक्षी शक्ल से बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगा, वे दिल का भी अच्छा होगा। तो फिर जाओ, किसी दिन जाकर जंगल में देख लो, तुम्हें असली खूबसूरती का पता लग जाएगा। अरे ये कहते थे, जब भी तुम्हें खूबसूरती का पता करना हो तो जरा अपने जंगल का चक्कर मार लेना। चलो आज मैं इनकी बात भी मान ही लेती हूँ और जरा इस जंगल का चक्कर मार कर देखती हूँ।
ऐसा सोचकर प्रिया कौवी जंगल में निकल जाती है तो सबसे पहले उसकी नज़र उसी तोते पर पड़ती है जिससे वह क्रीम लेकर आई थी। वे तोता प्रिया कौवी की तरह दूसरे पक्षियों को भी चूना लगा रहा होता है। प्रिया कौवी ये देखकर समझ जाती है कि इस तोते का दिल बहुत ज़्यादा छोटा है और ये दूसरे पक्षियों के साथ बेईमानी कर रहा है। प्रिया कौवी जंगल में थोड़ा आगे बढ़ती है तो उसे नज़र आता है कि एक बड़ी चिड़िया अपने छोटे छोटे बच्चों से उनका दाना छीन छीन कर खा रही है। तो उसे ये देखकर बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और वह मन ही मन सोचती है।
अरे मैं कितना गलत थी। सिर्फ़ मैं ही बदसूरत नहीं हूँ, बल्कि ये सभी बदसूरत हैं। देखो तो कोई माँ अपने ही बच्चों से दाना छीन रही है तो कोई तोता दूसरे पक्षियों को चूना लगा रहा है। मेरे पति सही कहते थे, जिसका मन साफ़ होता है वही सबसे ज़्यादा खूबसूरत होता है।
बाकी सब बदसूरत हैं। मुझे आज पता चल चुका है कि असल खूबसूरती चेहरे की नहीं, बल्कि दिल की होती है। जिसका दिल साफ़ होता है, वही सही मायनों में खूबसूरत है।
आखिरकार प्रिया कौवी को भी ये बात समझ में आ गई कि खूबसूरती चेहरे में नहीं, बल्कि दिल में छुपी होती है।
दोस्तों, अगर आप हमारी Birds Family के साथ जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।